नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों HSBTE द्वारा आज एक और नया नोटिस जारी किया गया। उस नोटिस के बारे में आपको इस वीडियो में विस्तारपूर्वक जानकारी देने वाले अंत तक ये वीडियो जरूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। तो ये जो नोटिस आप HSBTE की साइट से भी चेक कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, और जो इसमें पूरी जानकारी वो आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। अंत तक ये वीडियो जरूर देखें। तो यहाँ पर ये देखिए नोटिस जारी हुआ है PCA form upload करने को लेकर Regular वाले छात्रों के लिए, रीअपियर के लिए, Mercy Chance वालों को भी यहाँ पर इसमें शामिल किया गया। तो Mercy Chance वाले कौन-कौन से छात्र इसमें शामिल होंगे, कौन से बैच के शामिल होंगे, ये जानकारी इसमें दी गई है। तो दिखा देते हैं आपको नोटिस और इसके बारे में पूरी जानकारी देते हैं। तो दोस्तों ये है पूरा नोटिस, इसमें 10 पॉइंट्स में बातें की गई हैं, 10 पॉइंट हैं इसमें। तो यहाँ पर देखिए इसमें instruction regarding uploading PC of regular and reappear students including mercy chance of end semester exams, इसमें Mercy Chance वालों को भी इंक्लूड किया गया। तो यहाँ पर देखिए जो पहला पॉइंट है इसमें कहा गया है कि जो गवर्नमेंट का डिसीजन था उसके अकॉर्डिंग किसी भी यहाँ पर डिप्लोमा कोर्सेज के एग्जाम नहीं होंगे। और दूसरा यहाँ पर छात्रों द्वारा या इंस्टीट्यूट द्वारा एग्ज़ाम फार्म भरने के लिए कोई भी फीस नहीं ली जाएगी, यानी कि PCA form भरने के लिए कोई भी फीस नहीं ली जानी है। No examination fees to be paid by the students institute for filling the PCA form. PCA form भरने के लिए कोई फीस नहीं लगेगी। फिर यहाँ पर तीसरा पॉइंट है, सभी छात्र चाहे वो Regular के हों, Pass out हों या फिर Mercy Chance मर्सी बैच के हों 2011, 12, 13 वाले, उनको यहाँ पर अपना PCA exam form ज़रूर सबमिट करवाना है अपने संस्थान में, जहाँ पर भी वो पढ़, पढ़ते थे, वहाँ पर पढ़ते थे या पढ़ रहे हैं, उनको वहाँ पर अपना PCA form exam form submit करवाना है। या फिर जो कहा गया है कि इसमें देखिए जो चौथा पॉइंट है कि ऑनलाइन भी छात्रों को जमा करवाने के लिए सुविधा दी जाए, ईमेल के द्वारा छात्र अपनी जो यहाँ पर PCA form हो जमा करवा सकें, सबमिट करवा सकें संस्थान को। तो छात्र जो है जिनके अगर कोई यहाँ पर संदेह रहता है, कोई यहाँ पर परेशानी है, कोई भी आपका सवाल है, तो आप अपने इंस्टीट्यूट से ज़रूर कांटेक्ट करें जो जहाँ पर भी आप पढ़ रहे थे, जो Pass out हैं या Mercy Chance वाले हैं, और जो Regular वाले हैं वो भी एक बार अपने संस्थान से ज़रूर कॉन्टैक्ट कर लें। चौथे पॉइंट का हमने बताया दिया कि ऑनलाइन जो है इंस्टीट्यूट जो है छात्रों के PCA form exam form accept करें ताकि जो है छात्रों का आवागमन जो है मूवमेंट जो है वो कम से कम हो। जो फिफ्थ पॉइंट है वो यही है कि यहाँ पर जो मीटिंग हुई थी एग्ज़ाम कमेटी की 18/2/2003 को, उसमें यहाँ पर कहा गया था जिसकी रीअपियर 12 से ज़्यादा है, थ्योरी पेपर की Regular प्लस रीअपियर की टोटल पेपर जो है 12 से ज़्यादा देने हैं, तो उसको यहाँ पर एग्ज़ाम में बैठने नहीं दिया जाएगा। और यहाँ पर देख लीजिए दूसरी बात यह कि ये जिस छात्र के टोटल 12 पेपर हैं Regular और रीअपियर के, accordingly all the institute must ensure that for any student PCA exam form should be uploaded. तो जिसके 12 बनते हैं टोटल, उसके एग्ज़ाम फार्म ज़रूर सबमिट किए जाने चाहिए। और अगर यहाँ पर जो ये नियम था, जो यहाँ पर ये कमेटी ने जो निर्णय लिया था, अगर इसकी उल्लंघना कोई भी यहाँ पर संस्थान करता है, कोई भी इंस्टीट्यूशन इसकी उल्लंघना करता है तो उसके लिए वो इंस्टीट्यूट जिम्मेदार रहेगा। छठा पॉइंट है यहाँ पर last date of for the institute to upload the PCA form of all eligible eligible students for regular and reappear subjects including mercy chances दस सात दो हज़ार बीस। The result of only those students shall be declared whose PCA exam form is uploaded by the institution. तो यहाँ पर कहा गया कि जो यहाँ पर एग्ज़ाम फार्म जो अपलोड होने उसकी लास्ट डेट दस सात दो हज़ार बीस है, दस सात दो हज़ार बीस है और जिनके यहाँ पर PCA फार्म अपलोड होंगे, एग्ज़ाम फार्म अपलोड होंगे, उन्हीं छात्रों का रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। सातवें पॉइंट में कहा गया था कि इस कहा गया कि इस डेट के बाद कोई भी यहाँ पर एग्ज़ाम फार्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, PCA फार्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पहले ही टाइम की बहुत कमी है और रिजल्ट भी जल्दी से जल्दी तैयार करना है ताकि जो छात्र हैं जिनको आगे एडमिशन लेना है वो आगे एडमिशन ले सकें। आठवां पॉइंट इसमें कहा गया कि all regular students of intermediate semester will be promoted to next semester but it does not mean they will be declared pass in all subject. तो यहाँ पर कहा गया कि जो छात्र हैं उनको अगले सेमेस्टर में तो Promote कर दिया जाएगा, जो इंटरमीडिएट सेमेस्टर के जो छात्र हैं, जैसे कि छः सेमेस्टर हैं, छः में से दूसरा चौथा जो सेमेस्टर है वो इंटरमीडिएट हो गया, तो जो इंटरमीडिएट सेमेस्टर के जो छात्र हैं उनको अगले सेमेस्टर में Promote कर दिया जाएगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उनको सभी सब्जेक्ट्स में पास किया जाएगा। फिर यहाँ पर जो नौवां पॉइंट है वो ये है कि result of subjects for which PCA is filled regular or reappear will be declared on the basis of criteria to be fixed by the board as per which students may or may not pass the subject. तो यहाँ पर कहा गया कि जो भी यहाँ पर छात्र एग्जाम फार्म भरेंगे, जिस जिस सब्जेक्ट के लिए वो यहाँ पर फार्म भर रहे हैं कि इसी सब्जेक्ट के उसके पेपर होने थे, Regular का हो चाहे रीअपियर का हो, <coughs> उनका जो रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा वो जो भी क्राइटेरिया बोर्ड द्वारा निर्धारित किया जाएगा उसी क्राइटेरिया के आधार पर उसका रिजल्ट रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। हो सकता है कि जो क्राइटेरिया बोर्ड निर्धारित करे उसके अकॉर्डिंगली उसके अनुसार छात्र पास भी हो सकता है और पास भी नहीं हो सकता है किसी एक सब्जेक्ट में या एक से ज़्यादा सब्जेक्ट्स में। यहाँ पर कहेगा may or may not pass the subject और सब्जेक्ट्स। तो यहाँ पर जो भी निर्णय होगा इस बारे में कि छात्रों को Promote करने का जो यहाँ पर पास करने का जो निर्णय है वो यहाँ पर बोर्ड द्वारा लिया जाएगा। The filling of PCA of pharmacy student is subject to the directions of PCI in view of COVID nineteen. Directions of Pharmacy Council of India are awaited. तो जो यहाँ पर फार्मेसी वाले जो छात्र हैं उनके जो एग्ज़ाम फार्म भरे जाने उसको लेकर यहाँ पर देखिए कहा गया है कि जो भी यहाँ पर दिशा निर्देश हैं वो फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया से आने हैं, उनका इंतज़ार हो रहा है। यानी कि जो भी यहाँ पर दिशा निर्देश पीसीआई की तरफ से आएंगे उनका इंतज़ार हो रहा है, उसके बाद ही यहाँ पर जो फार्मेसी वाले छात्र हैं उनके बारे में कुछ अपडेट आ सकती है। तो ये थी पूरे नोटिस की जानकारी जो यहाँ पर आज HSBT द्वारा नया नोटिस आज डाला गया है सभी छात्रों के लिए जो यहाँ पर डिप्लोमा वाले हैं।
तो जिनके भी एग्ज़ाम फार्म रहते हैं वो एक बार अपने इंस्टीट्यूट से, अपने संस्थान से ज़रूर कॉन्टैक्ट कर लें और 10 तारीख से पहले ज़रूर सबमिट करवा दें। जितने भी आपके एग्ज़ाम रहते हैं टोटल 12 तक Regular प्लस रीअपीयर के सब्जेक्ट टोटल 12 अगर आपने पेपर देने थे तो आपका एग्ज़ाम फार्म भरा जा सकता है और जिसके 12 से ज़्यादा है उनको दिक्कत आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर जो मीटिंग हुई थी अठारह दो दो हज़ार तीन की जो एग्ज़ाम कमेटी की, उसमें साफ तौर पर कहा गया था कि जिसके 12 से ज़्यादा उसको पेपर में बैठने नहीं दिया जाएगा। तो जो Mercy Chance वाले हैं वो भी एक बार अपने संस्थान से, अपने कॉलेज इंस्टीट्यूट से कॉन्टैक्ट ज़रूर कर लें और जल्द से जल्द अपने एग्ज़ाम फार्म ज़रूर सबमिट करवा दें। इसके लिए कोई फ़ीस नहीं ली जाएगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।